Hello everyone, welcome back Saddam Khan physical education classes के ऊपर। और आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करेंगे। आज हम बात करेंगे test measurement and evaluation in physical education, शारीरिक शिक्षा में परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन पे, जो कि हमारे क्लास ट्वेल्थ B.P.Ed और M.P.Ed करने वाले छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसके अंदर आज हम यूनिट वन और यूनिट टू को कवर करेंगे। एक ही वीडियो में हम यूनिट वन और यूनिट टू को कवर कर लेंगे, ठीक है। और फिर जो हम, हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे उसके अंदर यूनिट थ्री और यूनिट फोर को हम कवर कर लेंगे। हमारा पूरा सिलेबस यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। हमारी जो भी क्लास है वो सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रही है, तो क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको जो भी चैप्टर वाइज यहाँ पे पढ़ाया जाएगा वो आपको अच्छे से समझ में आए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सिलेबस के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम देखेंगे मीनिंग ऑफ टेस्ट। टेस्ट क्या है, ठीक है, उसको देखते हैं। यह एक ऐसा साधन अथवा प्रश्नों का समूह समूह तथा परीक्षण है जिसका उपयोग किसी व्यक्ति या व्यक्तित्वों के समूह के किसी लक्षण विशेष को मापने के लिए किया जाता है। मतलब कोई एक व्यक्ति है या कोई समूह है, अगर उनके लक्षण को मापना है तो किसके माध्यम से हम मापेंगे? एक परीक्षण के माध्यम से नापेंगे, एक टेस्ट के माध्यम से नापेंगे। आगे चलते हैं, आगे, आगे देखते हैं। टेस्ट वह साधन है जिसमें किसी व्यक्ति की योग्यता, ज्ञान, प्रदर्शन तथा उपलब्धि के बारे में जानकारी मिलती है। अगर हमें पता करना है कि सामने वाले में कितना ज्ञान है, ठीक है, तो किसके माध्यम से हम पता करेंगे? टेस्ट के माध्यम से पता करेंगे। आगे देखते हैं। टेस्ट एक औजार, उपकरण, प्रश्न तथा प्रश्नों का सेट एवं परीक्षा है जिसकी सहायता से हम किसी व्यक्ति के या किसी ग्रुप के चारित्रिक विशेषता का पता लगा सकते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह की हमारी टेस्ट की मीनिंग है जो तीन हमने यहाँ पे लिख रखी हैं ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो और आप अच्छे से समझ सकें, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं, आगे देखते हैं मीनिंग ऑफ मेजरमेंट, ठीक है, उसको देखते हैं। यह किसी प्रदर्शन अथवा सूचना का संग्रहण है जो किसी निर्णय को लेने में मदद करती है, जिसमें सांख्यिकी सूचना का संग्रहण ही मापन कहलाता है, ठीक है। आगे देखते हैं हम। यह एक प्रक्रिया है जिसमें किसी भी टेस्ट की हुई चीज़ को सांख्यिकी मूल्य प्रदान किया जाता है। मतलब किस कोई भी हमने एक टेस्ट लिया, ठीक है, जो हमें आंकड़े मिले वो सांख्यिकी में ही मिलते हैं। सूचनाओं को संख्यात्मक रूप से इकट्ठा करना ही मापन मतलब मेजरमेंट कहलाता है। मतलब कुछ भी सूचना है, कुछ भी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, उसको अगर हम इकट्ठा करेंगे तो क्या कहलाता है हमारा यहाँ पर मेजरमेंट कहलाता है, ठीक है। चलिए हमने यहाँ पे टेस्ट को समझ लिया, मेजरमेंट को समझ लिया, अब हम Evaluation को देखेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। मीनिंग ऑफ Evaluation, ठीक है, यह एक तकनीक है जिसके द्वारा हमें यह ज्ञात होता है कि उद्देश्य किस हद तक हुआ है तथा यह एक निर्णय लेने की प्रक्रिया है जो ग्रेड तथा रैंकिंग को बनाने में मदद करता है।
अब ग्रेड तथा रैंकिंग से मतलब क्या है कि जैसे कोई एक हमने टेस्ट लिया, उसका रिजल्ट आया, तो रिजल्ट कैसा होगा, गुड होगा या बैड होगा, तो उसमें आंकड़े होंगे, ग्रेड होंगे, ठीक है, A grade, B grade, C grade, D grade, तो ये हमारा Evaluation कहलाता है, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें Evaluation एक ऐसी प्रक्रिया, तकनीक या व्यवस्था है जिससे यह पता चलता है कि आप अपने लक्ष्य को कितना प्राप्त कर चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अब हम अपने सिलेबस में ही देखेंगे हम needs and important of test and measurement and evaluation in physical education. उसके नीड्स एंड इंपॉर्टेंट देखते हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला हम यहाँ पर नीड इंपॉर्टेंट देखते हैं, उद्देश्यों को निर्धारण करने में आवश्यकताओं के आधार पर लक्ष्य और सीमाओं का निर्धारण करने में, ठीक है, सबसे पहला हमारा इंपॉर्टेंस है यहाँ पर। दूसरा हमारा है लक्ष्य और उद्देश्य की प्राप्ति हुई है या नहीं हुई है इसकी जानकारी करने में। तीसरा हमारा है किसी व्यक्ति की आवश्यकता, योग्यता तथा सामर्थ्य को समझने में। चौथा हमारा है छात्रों के मूल्यांकन करने में जिससे कि उनके कमी के क्षेत्र में सुधार किया जा सके, ठीक है। पांचवा देखते हैं हम शिक्षण यो, योजना के मूल्यांकन में। छठा हमारा है छात्राओं का वर्गीकरण करने में। आगे देखते हैं हम सातवां हमारा है समय समय पर अधिगम की प्रगति के बारे में जानकारी लेने में। आठवां हमारा है अधिगम योजना में मूल्यांकन करने में तथा बायोमैकेनिक्स, मोटर स्किल, कॉग्निटिव इसमें सुधार करने में। आगे देखते हैं हम नवा है भविष्य के प्रदर्शन का पूर्वानुमान करने में। हमारा जो लास्ट है दसवां है जांच तथा समीक्षा करने में। जो हमारा आगे अगला है ग्यारहवां टीम तथा इंडिविजुअल के चयन में, ठीक है। बारहवां हमारा है गहन अनुसंधान में यह अति आवश्यक है, जब रिसर्च करते हैं तो उसके लिए यह अति आवश्यक होता है। मार्गदर्शन तथा परामर्श में, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम प्रिंसिपल्स ऑफ Evaluation, ये हमारे सिलेबस के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। Evaluation के जो सिद्धांत हैं उनको देख लेते हैं, ठीक है। चलिए, मूल्यांकन एक वैज्ञानिक एवं सुव्यवस्थित प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया में निम्नलिखित निम्नांकित प्रमुख सिद्धांत हैं, कौन कौन से हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहला सिद्धांत है हमारा, जिस उद्देश्य के लिए मूल्यांकन किया जा रहा है उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए मूल्यांकन उपकरण प्रयोग करना चाहिए। मूल्यांकन के अनेक उपकरण होते हैं जिसमें से प्रत्येक उपकरण मूल्यांकन के एक विशिष्ट उद्देश्य की प्राप्ति में सहायक होता है। दूसरा देखते हैं हम, जब तक मूल्यांकन का उद्देश्य भली भांति सावधानी के साथ परिभाषित न कर दिया जाए तब तक मूल्यांकन के उपकरणों का चयन अथवा उसके विकास पर ध्यान नहीं दिया जाना चाहिए। यदि उपकरण न मिल सके तब सही उपकरण बनाने के लिए प्रयत्न किया जाना चाहिए। ठीक है, ये हमारे दो यहाँ पर हमारे प्रिंसिपल्स हो गए। तीसरा हमारे प्रिंसिपल्स है, मूल्यांकन की प्रत्येक विधि तथा उपकरण का प्रयोग करते समय उनकी उपयोगिता के विषय में मूल्यांकनकर्ता को पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। इनकी अच्छी विशेषताओं एवं सीमाओं को ध्यान में रखते हुए इन्हें उपयोग में लेना चाहिए। चौथा हमारा प्रिंसिपल यहाँ पर है, एक उपकरण के माध्यम से किसी भी व्यक्ति का पूर्ण मूल्यांकन संभव नहीं होता, अतः पूर्ण मूल्यांकन हेतु मूल्यांकन की विविध विद्याओं एवं उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए। आगे देखते हैं हम, पांचवा मूल्यांकन हमारा है <clears throat> Evaluation, जिसको हम मूल्यांकन कहते हैं। मूल्यांकन करते समय मूल्यांकनकर्ता को अत्यंत सावधानी पूर्वक कार्य करना चाहिए और यथासंभव दोषों के जाल से बचने का पूरा प्रयत्न करना चाहिए। छठा हम देखते हैं, मूल्यांकन के सिद्धांतों एवं नैतिक मूल्यों का ध्यान रखना चाहिए। हमारे प्रिंसिपल्स ऑफ Evaluation थे, जैसा कि हमारे सिलेबस में दिया हुआ है कि Evaluation के सिद्धांत, तो हमने छह सिद्धांत यहाँ पर पढ़े हैं जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। यूनिट वन हमारी यहाँ पे समाप्त हो जाती है। अब हम अब हम आगे बढ़ेंगे यूनिट टू में। ठीक है, यूनिट टू में देखते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे क्राइटेरिया ऑफ गुड टेस्ट क्या है। ठीक है, सिलेबस के अकॉर्डिंग सबसे पहले उसको देखते हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं क्राइटेरिया ऑफ गुड टेस्ट के अंदर आपको तीन चीज़ें यहाँ पर सबसे पहले देखने को मिलती हैं। एक है साइंटिफिक ऑथेंसिटी, जिसको हम बोलते हैं यहाँ पर वैज्ञानिक प्रमाणिकता। फिर एडमिनिस्ट्रेटिव फेसिबिलिटी, जिसको हम बोलते हैं प्रशासनिक व्यवहारिकता। फिर एजुकेशन एप्लीकेशन, जिसको बोलते हैं हम शैक्षणिक प्रयोग। ये तीन चीज़ें क्राइटेरिया ऑफ गुड टेस्ट के अंदर आती हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, वैज्ञानिक प्रमाणिकता, वैज्ञानिक प्रमाणिकता, फिर दूसरा है प्रशासनिक व्यवहारिकता, तीसरा है शैक्षणिक प्रयोग। ये तीन चीज़ें आपको इसके अंदर याद रखनी है। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा हमारा जो वैज्ञानिक प्रमाणिकता है उसके अंदर हमारा आता है रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, ऑब्जेक्टिविटी और नॉर्म्स। इतनी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। ठीक है, इसके बारे में विस्तारपूर्वक हम पढ़ेंगे। फिर हमारा प्रशासनिक व्यवहारिकता में आता है हमारा समय, टाइम, मनी, इक्विपमेंट, इम्प्रोलिटी और यूटिलिटी, क्लियरनेस और ईजीनेस। इतनी चीज़ें हमारी किसके अंदर आती हैं आपकी प्रशासनिक व्यवहारिकता में। फिर एजुकेशन एप्लीकेशन मतलब शैक्षणिक प्रयोग के अंदर फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट और सोशल डेवलपमेंट, इतनी चीज़ें हमें पढ़ना है किसके अंदर, क्राइटेरिया ऑफ गुड टेस्ट के अंदर, और इतनी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। ठीक है, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको अच्छे से भी आप समझ सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम।
अब हम यहाँ पर देखेंगे criteria of test scientific authenticity, ठीक है, जिसके अंदर रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी और वैलिडिटी और हम नॉर्म्स के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे, जैसा कि हमारे सिलेबस के अंदर दिया हुआ है। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे अपना रिलायबिलिटी के बारे में, ठीक है। रिलायबिलिटी क्या है उसके बारे में हम यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। जब हम एक ग्रुप या किसी एक व्यक्ति पर एक ही परिस्थिति में टेस्ट लेते हैं तथा टेस्ट लेने वाले भी सेम होते हैं तथा बार बार टेस्ट लिया जाए तथा उनका परिणाम एक ही आए तो उस टेस्ट को रिलायबिलिटी कहते हैं। अब रिलायबिलिटी किसको कहते हैं मैं बता देता हूँ। जैसे हमारे पास मान के चलिए दस एथलीट हैं, ठीक है, दस एथलीट का मैंने फिजिकल फिटनेस टेस्ट लिया, ठीक है, टेस्ट लेने वाला ही मैं ही हूँ और दस एथलीट हमारे पास जो हैं वो हमारे पास दस एथलीट हैं। अब उनका हम बार बार टेस्ट ले रहे हैं, जो उनका डाटा निकल के आ रहा है, जो उनका आंकड़ा आ रहा है वो सेम आ रहा है, ठीक है। और मैं ही बार बार अगर वो दस बार टेस्ट कंडक्ट कराता हूँ, मैं ही बार बार दस बार टेस्ट कंडक्ट करा रहा हूँ, आंकड़ा हमारे पास बराबर वही आंकड़ा आ रहा है, दसियों बार वही आंकड़ा आया तो वो रिलायबिलिटी कहलाता है, ठीक है। मतलब टेस्ट हो रहा है एक व्यक्ति का, उसमें जो एग्जामिनर है वही है और एग्जामिनर ने कई बार टेस्ट लिया है और आंकड़ा वो सेम आ रहा है, तो क्या कहलाएगा, रिलायबिलिटी कहलाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं ऑब्जेक्टिविटी। यह कोई टेस्ट है, सॉरी ऑब्जेक्टिविटी देखते हैं। जब कोई टेस्ट है विभिन्न समूह या जब कोई टेस्ट विभिन्न समूह या व्यक्ति विभिन्न परिस्थिति पर्यावरण व टेस्ट लेने वाला भी भिन्न हो फिर भी परिणाम सेम आए तो उसे ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर है, गलती से मुझसे टाइप हो गया है, ठीक है, उसको हटा दीजिएगा। फिर से एक बार देख लेते हैं ऑब्जेक्टिविटी में क्या है। जब कोई टेस्ट विभिन्न समूह या व्यक्ति कॉमा विभिन्न परिस्थिति कॉमा पर्यावरण व टेस्ट लेने वाला भी भिन्न हो फिर भी परिणाम सेम आए तो उसे ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम वैलिडिटी। जो पर्पस का मापन करे उसे वैलिडिटी कहते हैं। आप समझ लीजिए कि मेजर टू पर्पस, जो पर्पस को नाप मापता है उसको क्या कहते हैं हम, वैलिडिटी कहते हैं, ठीक है, उसे वैलिडिटी कहते हैं। जिस प्रकार जो टेस्ट जिस चीज़ के लिए बना है यदि वह उसी चीज़ को सही सही मापन करता है तो उसे ही वैलिडिटी कहते हैं। मतलब एक हमने मान के चलिए कि एक हमारे पास वेइंग मशीन है, ठीक है, वेट नापने के लिए मशीन है, हम किसी बच्चे का वेट नापते हैं, एक बार उसका वेट बताया पचास किलो, फिर वही मशीन बताती है एक बार पचपन किलो, फिर मैं वेट करता हूँ वो बताती है साठ किलो, तो कहीं ना कहीं वो मशीन गड़बड़ है, ठीक है, या वो टेस्ट गड़बड़ है, वो वहाँ पर वैलिडिटी उसकी गड़बड़ है, वो वे, वे, उसकी वैलिडिटी नहीं मानी जाएगी, ठीक है। अगर बार बार आंकड़ा वही पचास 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 दिखा रहा है तो वो वैलिड होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। नॉर्म्स, मानक, नॉर्म्स को हिंदी में मानक बोलते हैं। मानक के द्वारा ही हमें पता चलता है कि जो टेस्ट हमने लिया है वह सही है या गलत। जिस तरह मानक एक ऐसा स्केल है जो रॉ स्कोर को स्टैंडर्ड स्कोर में बदलता है, ठीक है। आगे देखते हैं, मानक दो स्कोर या दो परिणामों के बीच आपस में तुलना करने योग्य बनाता है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं types and classification of test, ठीक है। ये हमारे यूनिट टू के अंदर ये भी दिया हुआ है, इसको देख लेते हैं हम। परीक्षण को निम्नलिखित दो भागों में विभाजित किया गया है, ठीक है। कौन कौन से दो भाग हैं? सबसे पहला हमारा है स्टैंडर्ड टेस्ट, दूसरा हमारा है टीचर मेड टेस्ट, ठीक है। सबसे पहले हम ये टाइप्स की बात कर रहे हैं, समझ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ लिखा है परीक्षण को निम्नलिखित दो भागों में विभाजित किया गया। किसको? परीक्षण, किसको? हम यहाँ पर टेस्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। टाइप ऑफ टेस्ट की बात कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, टाइप ऑफ टेस्ट की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर हम टेस्ट पढ़ेंगे स्टैंडर्ड टेस्ट। स्टैंडर्ड टेस्ट वह टेस्ट है जिसको वैज्ञानिक तरीके से बनाया जाता है तथा जिसमें सभी टेक्निकल स्टैंडर्ड होते हैं, जैसे रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, वैलिडिटी, नॉर्म्स आदि, ठीक है। हम यहाँ पर परीक्षण की बात कर रहे हैं, बात समझ लेते हैं। पहले टेस्ट की बात कर रहे हैं तो टेस्ट हमारे दो प्रकार के हो गए, जिसके अंदर सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में, ठीक है। इसको हमने समझ लिया है। अब थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट उसमें मैंने जो ऐड किए उसको समझ लेते हैं। यह परीक्षण सभी जानकारियों को एकदम सही रूप से प्रदान करता है। यह परीक्षण उस समय अध्यापक की सहायता करता है जब अध्यापक के पास समय ना हो या जानकारी ना हो, तब इस टेस्ट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं हम, अगला जो हमारा टेस्ट है, हमने दो टाइप के टेस्ट पढ़े थे, टीचर्स टीचर मेड टेस्ट के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। यह परीक्षण अध्यापक द्वारा स्थानीय उद्देश्य के लिए बनाया जाता है। इस परीक्षण को टेलर मेड टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। इस परीक्षण को आवश्यकता के अनुसार बनाया जाता है। इस परीक्षण के द्वारा छात्रों की क्षमता व कमजोरी का पता लगाया जाता है, मतलब कौन छात्र कमज़ोर है और, और किसकी क्या परफॉर्मेंस है, उसको मेज़र करने के लिए इस टेस्ट को बनाया गया है, ठीक है। चलिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा है यहाँ पर, यह परीक्षण तत्काल बनाया जाता है, जो ये टेस्ट है वो तत्काल बनाया जाता है। दूसरा पॉइंट है, इससे परीक्षण का प्रयोग स्थानीय उद्देश्य के लिए किया जाता है। यहाँ पर इससे है, यहाँ के पास इससे है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम, यह टेस्ट सामान्यतः दूसरों के लिए उपलब्ध नहीं होता। मतलब जैसे क्लास में हमारे चालीस बच्चे हैं तो हमने उनके लिए बनाया तो हमको उनको ही कराना है, ये नहीं कि हम किसी और बच्चे को दे दें, कहीं बाहर दे दें, ये नहीं हो सकता इसके अंदर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इस परीक्षण में सभी टेक्निकल स्टैंडर्ड हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है। आगे पॉइंट देखते हैं। यह परीक्षण छात्रों की प्रगति का निर्धारण करता है, ठीक है। अगला देखते हैं हम, यह परीक्षण छात्रों को अभिप्रेरणा प्रदान करता है, मतलब मोटिवेट करता है छात्रों को, ठीक है। आगे देखते हैं हम, अब देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ टेस्ट के बारे में, जो कि हमारे सिलेबस के अंदर दिया हुआ है, उसको भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्लासिफिकेशन ऑफ टेस्ट हमने देख लेते हैं, स्टैंडर्ड टेस्ट और टीचर मैच टेस्ट, दो तरह के टेस्ट होते हैं, ठीक है। उसके अंदर सबसे पहला आएगा, उसके अंदर सब्जेक्टिव टेस्ट दोनों के अंदर, ठीक है। यहाँ पे सब्जेक्टिव, यहाँ भी सब्जेक्टिव टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टेस्ट और ऑब्जेक्टिव टेस्ट दोनों के अंदर आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव टेस्ट और ऑब्जेक्टिव टेस्ट, ठीक है। अब देखते हैं हम यहाँ के आगे चलते हैं। ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है वस्तुनिष्ठ और सब्जेक्टिव का मतलब होता है आत्मनिष्ठ होना होता है, ठीक है। सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे, वो क्या होता है। ऑब्जेक्टिव में दिए गए विकल्पों में से एक सही विकल्प सही विकल्प को चुनकर उत्तर देना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में चार विकल्प होते हैं, ठीक है, जिसमें से एक विकल्प सही आंसर होता है, उस सही विकल्प का चयन करके आंसर देना होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर सभी व्यक्ति का एक ही होता है, इसीलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को बंद सिरे वाले प्रश्न भी कहा जाता है। मतलब पूछा गया what is aim of physical education, ठीक है, एक लाइन में पूछा गया कि इस Physical Education का एम क्या है, ठीक है, तो आपको आपको एक ही लाइन में बता देना है टू ओवरऑल डेवलपमेंट, ठीक है, व्यक्ति का सर्वांगीण विकास ही Physical Education का एम है, ठीक है। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हो गया। आप जिससे पूछोगे सब यही बताएंगे, टू ओवरऑल डेवलपमेंट, सर्वांगीण विकास, सर्वांगीण विकास, सब यही बताएंगे, कोई अलग नहीं बताएगा, ठीक है। तो ये हमारे होते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। अब दूसरा हम देखते हैं सब्जेक्टिव टेस्ट, ठीक है, सब्जेक्टिव टेस्ट उसको देख लेते हैं। सब्जेक्टिव का मतलब होता है आत्मनिष्ठ, यानी ऐसा प्रश्न जिसका उत्तर अपने शब्दों में देना होता है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आंसर अपने शब्दों में दे सकते हैं। इस तरह के प्रश्न का उत्तर सभी व्यक्ति का अलग-अलग होता है। जैसे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि शारीरिक शिक्षा क्या है, तो इस प्रश्न का उत्तर सभी व्यक्ति की अपनी अनुभव और जानकारी के आधार पर अलग-अलग हो सकता है। इसीलिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन को खुले सिरे वाले प्रश्न भी कहा जाता है। भाई अगर किससे भी पूछते हैं what is physical education, तो सबके अलग-अलग हैं। कोई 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 बताएगा कि किसी चीज़ को, अगर किसी भी गेम को हम खेल रहे हैं तो वो भी Physical Education होती है। Physical Education के बारे में अगर हम पढ़ रहे हैं तो वो भी Physical Education होती है, ठीक है। Physical Education के अंदर हम कई सारे प्रैक्टिकल और थियरी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, मतलब सबका एक अलग अलग डाटा निकल के आएगा, ठीक है। तो सब अपने अपने मन से कुछ ना कुछ Physical Education के बारे में लिखेंगे। जिसने कभी भी नहीं पढ़ी होगी तो वो बेचारा क्या लिखेगा Physical Education के बारे में, तो कुछ ना कुछ तो लिखेगा ही, ठीक है। और जिसने पढ़ी है वो तो अच्छे से लिखेगा। तो इसके अंदर सब्जेक्टिव टेस्ट और ऑब्जेक्टिव टेस्ट के अंदर डिफरेंस क्या है मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर हमने यूनिट वन और यूनिट टू को कवर कर लिया है, ठीक है। और <clears throat> अब हम जो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे उसके अंदर यूनिट थर्ड और यूनिट फोर्थ के बारे में हम बात करेंगे। इसी प्रकार की अगर B.P.Ed और M.P.Ed के रिगार्डिंग आपको सिलेबस के रिगार्डिंग वीडियो चाहिए तो चैनल पे आप बने रहें और जो न्यू व्यूवर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।